स्वागत है आपका मेरे चैनल लर्न कोडिंग विद भाई में। चलिए हमारी कोडिंग यात्रा शुरू करते हैं और प्रोग्रामिंग के दिलचस्प दुनिया को एक्सप्लोर करते हैं। याद रखिए, कोडिंग में लगाव और अपनी गलतियों से सीखना ही सबसे महत्वपूर्ण है। इसलिए हार न माने और कोडिंग जारी रखिए और हमेशा की तरह स्वैग को जारी रखिए। ठीक है भाई, ये मेरा चैनल है लर्न कोडिंग विद भाई। मैं हूं रोहित आज़ाद मलिक, यूआई डेवलपर। तो भाई मैं यहाँ पे वीडियो पोस्ट करता रहता हूँ कोडिंग से रिलेटेड, ताकि भाई आप लोगों को भी कोडिंग आती रहे यार। थोड़ा सा हाँ बस अंदर है यार कि थोड़ा सा कोडिंग वीडियो बनाए तो हम डालें ताकि किसी को कुछ समझ में आ जाए। तो ना भाई आज का हमारा मेन टॉपिक है call bind and apply. आप भाई अगर फ्रंट एंड डेवलपर हो, यूआई इंटरव्यू हो, कहीं भी आप इंटरव्यू देने जाते हो या इंटरव्यू लेते हो, call bind and apply के बिना आपका इंटरव्यू अधूरा है। जो इंटरव्यू ले रहा है या इंटरव्यू दे रहा है, call bind अप्लाइड अगर आपसे नहीं पूछा तो भाई आपका इंटरव्यू ना थोड़ा सा अधूरा माना जाता है। और ये मोस्ट इंटरेस्टिंग टॉपिक है जो कि भाई ऑलमोस्ट 90% लोग इंटरव्यू में पूछते हैं, call bind and apply. ठीक है, सबसे पहले तो, तो अभी call bind एंड आपसे पूछा था, call bind and apply आपको पता है, बताइए क्या है ये, तो आप क्या बताओगे? इसका आंसर है ये JavaScript के मेथड हैं जो हमें एक function के this keyword को सेट करने के लिए यूज किया जाता है। यानी कि call bind and apply आपका JavaScript के मेथड हैं जो हमें function का जो this keyword है ना भाई, उसको सेट करने के लिए यूज किया जाता है। तो अब आप पूछोगे भी this keyword क्या होता है, चलो हम थोड़ा this keyword के बारे में एक हल्का सा इंफॉर्मेशन दे देते हैं। सबसे पहले this keyword के बारे में जान लेते हैं। जब आप एक object के अंदर कोई function डिफाइन करते हैं तो उस function के अंदर this keyword उस object को रेफर करता है। लेकिन अगर आप उस function को बाहर निकाल के call करते हैं तो this keyword global object window को रेफर करेगा। इसलिए हमेशा call, bind और अप्लाइड मेथड का यूज करना होता है। तो ये है भाई दिस। अब आप call, bind and apply के बारे में थोड़ी सी डेफिनेशन बताओगे इंटरव्यू को, क्या बताओगे? Call मेथड एक function को call करता है, उस function के this keyword को सेट करता है। आप call मेथड को यूज करके एक function के आर्गुमेंट को कोमा सेपरेटेड लिस्ट की तरह लिस्ट की फॉर्म में पास कर सकते हैं। Bind मेथड भी एक function के this keyword को सेट करता है, लेकिन वो उस function को call नहीं करता। Bind मेथड एक न्यू function रिटर्न करता है जिसका this keyword set होता है।
Apply method, apply method भी एक function को call करता है और उस function के this keyword को सेट करता है। Call मेथड की तरह Apply मेथड को भी एक object से this keyword को सेट कर सकते हैं। इसके अलावा Apply मेथड को आर्गुमेंट को एक array की फॉर्म में पास किया जाता है। तो भाई उम्मीद है कि आप लोगों को call, Bind और Apply मेथड के बारे में थ्योरेटिकल कुछ समझ में आया होगा, जो कि मैंने अभी इंग्लिश हिंदी में बताया भाई, ठीक है। अब ना ये तो हो गया, अभी थ्योरेटिकल आपने बता दिया। अब आपसे पूछा जाता है या आप पूछते हो, ठीक है आप मुझे call, bind and apply का एक एग्जाम्पल करके दिखाओ जो भी आपने मेरे को बताया, ठीक है। तो आप भाई क्या करोगे, सबसे पहले तो भाई मैंने विजुअल स्टूडियो कोड को ओपन किया और यहाँ मैंने एक एच टी एम एल की फाइल बना ली। क्या, call bind apply dot H T M L, ठीक है। कुछ नहीं करना इसमें, एच टी एम एल फाइव आ गई मेरी। इसमें मुझे स्क्रिप्ट लगाना है, एस आर सी किया मैंने और एस आर सी में मैंने एक फाइल बना लूँगा मैं यहाँ पे call डॉट जे एस, बस ख़त्म। अब call डॉट जो जे एस फाइल है, मैंने यहाँ पे एक फाइल क्रिएट कर ली, बना दी, और मैंने यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग में लिखा चेक करने के लिए मेरी फाइल लोड हुई या नहीं हुई है। क्या भाई, लर्न coding विद भाई, एच ए आई भाई, ठीक है भाई। अब इस एच टी एम एल फाइल को हम ब्राउज़र पे रन करेंगे, तो मैं इसको ब्राउज़र पे रन करा देता हूँ। इसका हम कंसोल पे चेक करते हैं, कंसोल पे गए, आ गया भाई, बिल्कुल देखो आ गया लर्न coding विद भाई। अब ब्राउज़र में, सॉरी हम कोड में चलते हैं, call डॉट जे एस में। यहाँ हम क्या करते हैं, सबसे पहले तो देखो मैं एक object क्रिएट करता हूँ यहाँ पे। किसका object, स्टूडेंट का object. क्या भाई, कि भाई स्टूडेंट का नेम क्या है, रोहित आज़ाद मलिक। और भाई स्टूडेंट के बाद अब इसकी एज क्या है, एज मैंने डाल दी सोलह डाल देते हैं भाई, ठीक है, ठीक है, सोलह डाल दिया। एज इसकी सिक्सटीन होगी। और ये क्लास कौन सी क्लास में पढ़ता है, मैंने एट्थ क्लास डाल दिया, एट नहीं यार ज़्यादा हो जाएगा, सोलह है तो सोलह भाई इलेवेंथ क्लास में डाल दिया मैंने, ठीक है। अब ये मैंने एक object बनाया स्टूडेंट नाम का, ठीक है। ऐसे object आप बना सकते हो कि भी स्टूडेंट मल्टीपल हो सकते हैं आपके, आपने object बना दिया। अब एक मैं function बनाता हूँ यहाँ पे, क्या, गेट स्टूडेंट इन इन्फो, function की स्पेलिंग गलत होगी भाई यहाँ पे ना, F U N C T I O N, function. एक मैंने यहाँ पे कंसोल में मैं प्रिंट करा देता हूँ कंसोल डॉट लॉग। क्या प्रिंट कराना है कि मेरे को स्टूडेंट का नाम प्रिंट कराना है, एज प्रिंट करानी है, क्लास प्रिंट करानी है। और हम यहाँ एक आर्गुमेंट में ले लेते हैं कि भाई स्कूल का नाम क्या है। मैंने यहाँ ले लिया एक, मैंने यहाँ ले लेता हूँ एक्स्ट्रा इन्फो, एक्स्ट्रा इन्फो बस। तो सबसे पहले तो जो मेरी एक्स्ट्रा इन्फो है वो कंसोल पे आए, ठीक है। उसके बाद स्टूडेंट नेम इज, अब क्या नेम होगा भाई, वो हमारा डायनेमिक होगा, ठीक है। तो मैं दिस रेफर करूंगा यहाँ पे, दिस डॉट नेम, ठीक है, and student age is this dot age. इसको भाई मैं एक बार ना नेक्स्ट लाइन में कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को पूरा प्रॉपर कोड दिखाई दे, ठीक है भाई। Student dot age is, student age is thirty three and student and student class is this dot class, बस। अब ये मैंने एक फंक्शन बना दिया यहाँ पे गेट स्टूडेंट इन्फो नाम से, कि भी इसमें जो स्टूडेंट का जो नेम है, क्लास है, एज है, वो डायनेमिक है, वो आप किसी object को ना इस्तेमाल करके प्रिंट कराओ यहाँ पे। तो आप कैसे प्रिंट कराओगे? मैं क्या करूँगा, गेट, गेट स्टूडेंट इन्फो यहाँ पे मैं प्रिंट कराऊंगा। सबसे पहले इसमें मेरा क्या जाएगा आर्गूमेंट, एक्स्ट्रा इन्फो, ठीक है। लेकिन इससे पहले आर्गूमेंट मेरा सेकंड में जाएगा, फर्स्ट मेरा क्या जाएगा, जो दिस है इसका जो दिस है किसको रेफर कराना है मुझे, ठीक है। तो हम क्या यूज करेंगे यहाँ पे, डॉट call, किसको call करना है, दिस, इस स्टूडेंट को call करना है ताकि मैं इसके दिस को यूज कर सकूं। और जो एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है यहाँ मैंने क्या डाल दिया, यहाँ मैंने डाल दिया भाई किसका स्कूल डालें यार, Delhi school, H double O school info, ठीक है। सेव करा दिया मैंने। तो क्या इनपुट आना चाहिए आप बता सकते हो, इसका क्या इनपुट आएगा यहाँ पे, दिल्ली स्कूल इन्फो। चलो एक ब्राउजर पे चेक करते हैं एक बार, रीलोड किया पेज मैंने, Delhi school info, student name is Rohit Azad Malik and student age is sixteen and student class is eleven. अगर मेरा प्रिंट प्रॉपर है आगे देखो यहाँ पे क्या है। सबसे पहले तो call का जो मेथड मैंने यूज किया है, call यानी कि दिस, इस का दिस मुझे कौन से object का यूज करना है, स्टूडेंट का। और एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन मुझे अगर पास करनी है तो आर्गुमेंट के साथ यहाँ पे पास कर सकता हूँ। तो अभी ये है call का इस्तेमाल हम कैसे करते हैं, ठीक है।
अब now next call के बाद हम Bind यूज करते हैं। ये हमारा था call methods, call method. अब हम Bind मेथड यूज करेंगे। आपने call मेथड बता दिया, अब Bind मेथड क्या करता है, जो कि मैंने आपको पहले बताया था क्या, कि हम एक function बनाते हैं गेट स्टूडेंट इन्फो टू कर देते हैं इसको यहाँ पे, क्या get student info dot bind, किस पे Bind करेंगे, जो मेरा ये है object, यहाँ पे मेरा ये Bind हो गया। क्या इसने क्या किया, एक रिटर्न function दे दिया। अब जो रिटर्न क्या आया मेरा गेट स्टूडेंट इन्फो, अब अगर मैं इसको call करूं, इसमें मैं वो आर्गूमेंट टाइप करूं जो मुझे चाहिए, क्या भाई डी पी एस डाल देता हूँ उसको मैं, दिल्ली पब्लिक स्कूल, ठीक है भाई, डाल दिया मैंने। अब चेक करते हैं कंसोल पे, देखो सेम रिजल्ट आया ना मेरा, D P S student name is Rohit Azad Malik and student age is 16 and student class is 11। तो आप देख रहे हो यहाँ पे Bind का इस्तेमाल हम कैसे करते हैं, ठीक है भाई, समझ में आ गया आपको Bind का मतलब। अब कहता है भी आपका ना एक लास्ट बचता है क्या, Apply. Apply <clears throat> का आप यूज कैसे करोगे, Apply में क्या हम एज ए array भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। अब हम वो कैसे यूज करेंगे, सपोज ना मैं एक function बनाता हूँ यहाँ पे गेट स्टूडेंट जो इन्फो है, इसको हम कमेंट आउट कर देते हैं अभी फिलहाल के लिए यहाँ पे, और इसको भी भाई मैंने एक एक्स्ट्रा बनाया गेट इन्फो 3 नाम से, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आ गई मेरे पास यहाँ पे, ठीक है भाई, स्टूडेंट नेम सब कुछ आ गया। अब मुझे क्या करना, मुझे ना यहाँ पे दो आर्ग्यूमेंट लेने हैं, क्या A R G underscore one and भाई A R G underscore two, sorry two. अब जो फर्स्ट है, फर्स्ट मैं चाहता हूँ यहाँ पर आए, ठीक है, और सेकंड मेरा आए, अ, लास्ट में, मैंने लास्ट में प्रिंट करा दिया, ठीक है। अब यहाँ पे मैं दो आर्ग्यूमेंट मैंने पास करे हैं, मैं इसको कैसे इस्तेमाल करूँगा, तो गेट मेरा जो है ये देखो, इसको Apply किया मैंने, Apply में क्या है, किस पे Apply जाए मेरा ये, जो मेरा ये object मैंने बनाया था, ठीक है, object, एंड इसके बाद मैं array के अंदर यहाँ पे पास करूँगा अपने आर्ग्यूमेंट। क्या, पहले मैंने पास कर दिया हेलो, ठीक है, और दूसरा मैंने पास कर दिया एक्सक्लेमेशन मार्क पास कर देता हूं, बस खत्म। सेव किया मैंने, चेक करें क्या आया, हेलो आ गया मेरा, जो मेरा पहला आर्ग्यूमेंट था। Student name is Rohit Azad Malik and student age is 16 and student class is 11 and last में एक्सक्लेमेशन मार्क।
तो, तो भाई देखा कितना सिंपल तरीका है ये, आप उसको एग्जाम्पल दे सकते हो इंटरव्यूअर को। देखो भाई मेरे तीनों एग्जाम्पल रेडी हो गए यहाँ पे, call bind and apply आ गए मेरे तीनों इन्फॉर्मेशन। तो भाई इतना ही था call bind and apply, call bind and apply. I hope आपको समझ में आया होगा call bind and apply हम कैसे यूज करते हैं, क्या इसके मेथड्स हैं, कैसे आपको इसका इंटरव्यू में कोडिंग के थ्रू एग्जाम्पल पेश करना है। बस भाई इतना ही है और कुछ नहीं है इसमें, कोई एक्स्ट्रा कुछ नहीं है। वो तो भाई आप कोडिंग करोगे बाद में पता लगेगा, ठीक है, आपके मेथड आपके सामने आएंगे, ऑब्जेक्ट्स आएंगे, मल्टीपल्स ऑब्जेक्ट, उसको कॉल या बाइंड या अप्लाई के थ्रू कैसे आपने पास करना है, कहाँ पे आपका कॉल अप्लाई होगा, कहाँ पे बाइंड होगा और कहाँ पे आप कॉल अप्लाई एंड बाइंड किस सिचुएशन में आप यूज कर सकते हो, वो आपको जब आपके पास सिनेरियो आएंगे वहाँ पे आपको ऑटोमेटिक पता चल जाएगा। बट आपको ये पता होना चाहिए कि कॉल हम कैसे यूज करते हैं, बाइंड कैसे करते हैं और अप्लाई कैसे करते हैं। तो भाई आज का टॉपिक यही था। आई होप आपको समझ में आया होगा। आपको समझ में आया होगा तो भाई लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना ताकि और वीडियो बना सकें। धन्यवाद भाई आपका, आपने मेरी वीडियो देखी, इंटरेस्टिंग, मन लगा के। मिलते हैं अगली वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ एक और JavaScript interview के लिए। धन्यवाद आपका भाई, शुक्रिया।